नमस्कार साथियों, Infusion Notes के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। आज का सेशन रहेगा साथियों 16 मई 2024 India current affairs का। इस सेशन के अंदर जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बनेंगे India current affairs के, वो मैं आपके साथ शेयर करूंगा। साथ ही उन प्रश्नों से जुड़े हुए जो महत्वपूर्ण तथ्य आपसे पूछे जा सकते हैं उस पर भी जानकारी साझा करूंगा। और आपकी सुविधा के लिए साथियों Infusion Notes के टेलीग्राम चैनल पर आपको डेली पीडीएफ है जो प्रोवाइड करवाई जा रही है। इसके अलावा साथियों ये क्लास होती है मात्र पंद्रह मिनट की और इससे बाहर आपका India current affairs का क्वेश्चन जाएगा नहीं। पीछे जितने भी एग्जाम हुए साथियों उसके अंदर करीब नब्बे प्रतिशत है जो Current Affairs के क्वेश्चन अपनी इस पंद्रह मिनट वाली क्लास में पूछे गए हैं। तो ये सेशन आपको पसंद आए तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। शुरुआत करेंगे सेशन की। पहला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि भारतीय वायुसेना ने भारतीय वायुसेना ने आसमान में उड़ने वाले किस अस्पताल का है जो सफल है परीक्षण किया है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा कि भारतीय वायुसेना ने आसमान में उड़ने वाले किस अस्पताल का है जो सफल परीक्षण किया है। तो आंसर हो जाएगा साथियों भीषम। इसका क्या नाम है? भीषम इसका नाम है साथियों। इसका है जो भारतीय वायुसेना के द्वारा हाल ही के अंदर है जो परीक्षण किया गया आसमान में उड़ने वाला इस प्रकार के इसको तैयार किया गया है साथियों की सेना को अगर किसी भी प्रकार की है जो चिकित्सा सुविधा की आवश्यकता होगी तो उसको एक स्थान से है जो दूसरे स्थान पर ले जाया जा सके। तो अब इसका नाम है जो साथियों क्या रहेगा? भीषम रहेगा। आसमान में उड़ने वाले अस्पताल का जो सफल परीक्षण है जो साथियों चौदह मई को इंडियन एयरफोर्स ने आगरा के मलपुरा ड्रॉपिंग जोन में battlefield health information system for medical service portable अस्पताल का है जो सफल परीक्षण किया है। यानी इसका जो नाम है वो क्या है? भीषम है। यानी साथियों इसको एक स्थान से दूसरे स्थान पर है जो इसके अंदर चिकित्सा सुविधा की है जो सुविधा रहने वाली है और इसका नाम है जो भीषम है। और कहां पर? आगरा के अंदर है जो इसका भारतीय एयरफोर्स के द्वारा है जो सफल परीक्षण किया गया है। इसके अंदर देखिए वायुसेना के ए एन बत्तीस विमान से पैराशूट की मदद से करीब सात सौ बीस किलो वजन के पोर्टेबल अस्पताल भीषम को है जो जमीन पर उतारा गया। ये इसका फोटो है साथियों, इसके माध्यम से है। यानी इसके अंदर बताया कि वायुसेना के ए एन बत्तीस विमान से, ये जो विमान है वो कौन सा है? ए एन बत्तीस विमान से पैराशूट की मदद से करीब सात सौ बीस किलो वजन के पोर्टेबल अस्पताल भीषम को जो जमीन पर उतारा गया। यानी इसका सफल परीक्षण है जो भारतीय एयरफोर्स के द्वारा किया गया। तो अपने लिए मोस्ट इंपोर्टेंट साथियों आज के दिन का ये क्वेश्चन रहने वाला है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे साथियों। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि सिंगापुर के चौथे प्रधानमंत्री के रूप में है जो किसने शपथ है जो ली है। साथियों जितनी भी परीक्षाएं होती हैं उनके अंदर साथियों इस प्रकार का क्वेश्चन ज्यादा पूछा जाता है कि जो प्रधानमंत्री की नियुक्ति होती है या राष्ट्रपति है जो कौन से देश में कौन बना है या किस राष्ट्रपति ने है जो इस्तीफा दिया है। आपसे पूछा गया है कि सिंगापुर के चौथे प्रधानमंत्री के रूप में है जो किसने शपथ ली है। तो आंसर हो जाएगा साथियों लॉरेंस वोंग ने। किसने शपथ ली है? लॉरेंस वोंग ने है जो साथियों इसके अंदर शपथ ली है। सिंगापुर के उपनेता कौन है? लॉरेंस वोंग ने देश के चौथे प्रधानमंत्री के रूप में है जो शपथ ली है। इक्यावन वर्षीय अर्थशास्त्री श्री वोंग बेहतर वर्षीय ली ली सिन लुंग का स्थान लेंगे, जिन्होंने दो दशक के बाद है जो प्रधानमंत्री का पद छोड़ा है। ली सान लुंग के इस्तीफे से ली कुआन यू के नेतृत्व वाले पारिवारिक राजवंश का है जो अंत हो गया है। यानी चौथे प्रधानमंत्री कौन बने हैं तो आपका आंसर हो जाएगा साथियों लॉरेंस वोंग बने हैं। ये इनका फोटो है तो अपने लिए इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। आगे अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि वित्त वर्ष 2024 में चीन कितने डॉलर के साथ भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बनकर उभरा है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहने वाला है। आपसे पूछा गया है कि वित्त वर्ष 2024 के अंदर है जो साथियों चीन कितने डॉलर के साथ है जो भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बनकर उभरा है, तो आंसर हो जाएगा 118.4 बिलियन डॉलर। 118.4 बिलियन डॉलर के साथ है जो साथियों वित्त वर्ष 2024 के अंदर है जो चीन भारत का सबसे बड़ा व्यापारिक भागीदार बनकर उभरा है। इसके अंदर साथियों चीन ने अमेरिका को पछाड़ा है। 118.4 अरब डॉलर के कारोबार के साथ भारत का शीर्ष व्यापारिक भागीदार बना है। वित्त वर्ष 2024 में चीन के साथ भारत का जो द्विपक्षीय व्यापार है वो साथियों 118.4 बिलियन डॉलर का है, जिसमें आयात 3.4 से बढ़कर कितना हो गया है एक एक सौ एक पॉइंट सात बिलियन डॉलर। और निर्यात में साथियों कितनी प्रतिशत की वृद्धि हुई है, निर्यात के अंदर एक आठ पॉइंट सात प्रतिशत की बढ़ोतरी होकर कितना हो गया है, सोलह पॉइंट सात बिलियन हो गया है। और इसके अंदर आपसे पूछे कि दूसरे स्थान पर कौन है, तो दूसरे स्थान पर अमेरिका है। ये भी इंपॉर्टेंट रहेगा कि जो चीन है जो भागीदार बना है सबसे बड़ा व्यापारिक भारत का, लेकिन इसका जो कितना बजट है इसके अंदर 118.4 बिलियन डॉलर का है जो व्यापार के हुआ है, तो ये भी अपने को याद रखना है 118.4 बिलियन डॉलर का। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड 2024 है जो किसे दिया गया है। आपसे पूछा है कि ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड 2024 है किसे दिया गया, तो आंसर हो जाएगा Chandrakant Satija. Global excellence award 2024 किसे दिया गया, आंसर क्या होगा, चंद्रकांत सतीजा इसका आंसर है रहने वाला है। ये कौन है साथियों, प्रसिद्ध शिक्षाविद और चंद्रा एडमिशन क्लासमेट्स के संस्थापक और सीईओ चंद्रकांत सतीजा को 12 मई को है जो मुंबई के सहारा स्टार होटल में आयोजित एक भव्य कार्यक्रम में है जो साथियों ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड 2024 से सम्मानित किया गया और इनको साथियों शिल्पा शेट्टी जी के द्वारा है जो सम्मानित किया गया। ये कौन है, शिक्षाविद हैं, प्रसिद्ध शिक्षाविद। इन्हें हाल ही के अंदर ग्लोबल एक्सीलेंस अवार्ड 2024 से है जो सम्मानित किया गया है, ये अपने को याद रखना है। अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि अगस्त 2024 में खो खो विश्व कप है जो कहां पर आयोजित किया जाएगा। ये क्वेश्चन इंपॉर्टेंट रहने वाला है कि अगस्त के अंदर साथियों खो खो जो विश्व कप है उसका आयोजन है जो कहां पर किया जाएगा, तो साथियों भारत में है जो खो खो विश्व कप का आयोजन है जो किया जाएगा। और कब से कब, 2 से 10 अगस्त तक इंदिरा गांधी स्टेडियम में खो खो विश्व कप का आयोजन किया जाएगा, जिसके अंदर साथियों कितने 17 देश इसके अंदर भाग लेंगे। और कब से कब, 2 से लेकर साथियों 10 अगस्त तक, दो से लेकर दस अगस्त तक है जो इसका आयोजन किया जाएगा। ये अपने को याद रखना है। दो से दस अगस्त तक साथियों इसका आयोजन है जो कहाँ पर है, इंदिरा गांधी स्टेडियम के अंदर किया जाएगा और सत्रह देश इसके अंदर हैं जो भाग लेंगे। ये भी अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा गया है कि हाल ही में गोला फेंक स्पर्धा में राष्ट्रीय रिकॉर्ड है जो किसने बनाया है। ये मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन साथियों कर लीजिएगा आज के दिन का, और आगामी प्रतियोगिता परीक्षा में यह क्वेश्चन आपसे पूछा भी जानेगा। आपसे पूछा है कि हाल ही में गोला फेंक जो प्रतियोगिता है उसके अंदर राष्ट्रीय रिकॉर्ड किसने बनाया है? आबा खटुआ ने बनाया है। किसने? आबा खटुआ ने साथियों इसके अंदर है जो रिकॉर्ड बनाया है। आबा खटुआ ने राष्ट्रीय फेडरेशन कप एथलेटिक्स के दूसरे दिन साथियों 18.41 मीटर की दूरी के साथ महिलाओं के गोला फेंक में राष्ट्रीय रिकॉर्ड बना दिया है। ये भी अपने को याद रखना है। इन्होंने कितना गोला फेंका है? 18.41 मीटर का, 18.41 मीटर का। ये देखिए, ये इनका फोटो है साथियों, 18.41 मीटर इन्होंने क्या फेंका है? गोला फेंका हुआ है। नाम क्या है? आबा खटुआ। इन्होंने महिलाओं के लिए क्या बना दिया है? एक राष्ट्रीय रिकॉर्ड है जो बना दिया है। ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि अप्रैल मंथ की female player of the month कौन बनी है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहेगा साथियों। आपसे पूछा है कि आईसीसी के द्वारा साथियों, आईसीसी के द्वारा है जो प्रत्येक महीने के अंदर है जो सर्वश्रेष्ठ खिलाड़ी होते हैं पुरुष व महिला, उनको है जो पुरस्कार दिया जाता है। आपसे पूछा है कि अप्रैल मंथ की female player of the month कौन बनी है? अप्रैल मंथ की आईसीसी की female player of the month कौन बनी है? तो हेली मैथ्यूज बनी है। कौन बनी है? हेली मैथ्यूज है जो बनी है। इसके अंदर साथियों पाकिस्तान में वनडे और टी ट्वेंटी सीरीज के दौरान दोनों में वेस्ट इंडीज की सफलता को नेतृत्व करने के बाद हेली मैथ्यूज ने आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ the month का पुरस्कार है जो जीता है। यूए के कप्तान, ये तो होगी साथियों फीमेल के अंदर कौन है? हेली मैथ्यूज। ये कहाँ की है? वेस्ट इंडीज की है। ये इनका फोटो देख सकते हैं। इसके अलावा साथियों इसके अंदर मैंने आपको बताया था कि महिला और वह पुरुष दोनों को यह पुरस्कार दिया जाता है। वहीं आईसीसी महिला प्लेयर ऑफ द मंथ हो गई और यूए के कप्तान और सलामी बल्लेबाज मोहम्मद वसीम को है जो साथियों SSC प्रीमियम कप में यूए की जीत में उनकी उल्लेखनीय रनिंग स्कोरिंग कारनामों के चलते हैं जो आईसीसी पुरुष खिलाड़ी ऑफ द मंथ चुना गया है। तो ये अपने को दोनों याद रखने हैं। महिला के अंदर साथियों चुना गया है हेली मैथ्यूज को, और वहीं साथियों अगर आपसे पूछे भी इसके अंदर किसे चुना गया है तो ये है यूएई के कौन है? मोहम्मद वसीम को चुना गया है। दोनों इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। ये तो साथियों तीसरी बार बनी है, लेकिन यूएई के जो मोहम्मद वसीम है इनको पहली बार है जो प्लेयर ऑफ द मंथ का खिताब मिला है। तो यहाँ से इंपॉर्टेंट रहेगा, क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे।
आगे बढ़ेंगे साथियों, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में जारी centre for world university ranking 2024 में कौन सा भारतीय संस्थान है जो शीर्ष स्थान पर है? ये भी इंपॉर्टेंट है रहने वाला क्वेश्चन है। आपसे पूछा गया है कि हाल ही में जारी centre for world university ranking 2024 में कौन सा भारतीय संस्थान शीर्ष पर रहा है? तो आंसर हो जाएगा आईआईएम हैदराबाद है जो साथियों इसके अंदर है पर शीर्ष स्थान पर रहा है। विश्व के अंदर साथियों इसकी रैंक है जो 410वीं है, लेकिन भारत के अंदर आपसे पूछे कि भारतीय संस्थान है जो कौन सा शीर्ष पर रहा है तो आपका आंसर हो जाएगा आईआईएम अहमदाबाद है जो इसके अंदर साथियों क्या रहा है, शीर्ष पर रहा है। तेरह मई 2024 के दिन centre for world university ranking की ओर से दुनिया की सबसे बेहतरीन हजार यूनिवर्सिटियों की है जो साथियों सूची जारी की गई है। आईआईएम अहमदाबाद इस लिस्ट में भारत का टॉप संस्थान है जो बना है, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट है रहने वाला है। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी की जो रैंकिंग आई थी साथियों उसके अंदर है जो जेएनयू है वो है जो शीर्ष स्थान पर रहा था, तो दोनों अपने को याद रखने हैं। क्यूएस वर्ल्ड यूनिवर्सिटी की जो रैंकिंग आई थी उसके अंदर है जो जेएनयू है जो शीर्ष स्थान पर रहा था, ये भी इंपॉर्टेंट है रहने वाला क्वेश्चन है। आगे बढ़ेंगे, अगले क्वेश्चन पर बात करेंगे। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 का आयोजन है कहां पर है किया गया है? ये आपसे पूछा गया है कि विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन और प्रदर्शनी 2024 का आयोजन कहां पर किया गया, तो आंसर हो जाएगा नीदरलैंड के अंदर। कहां पर किया गया है? नीदरलैंड के अंदर साथियों इसका आयोजन किया गया है। भारत ने पहली बार 13 से 15 मई 2024 तक रोटरेड नीदरलैंड में आयोजित होने वाले विश्व हाइड्रोजन शिखर सम्मेलन 2024 में अपना स्वयं का मंडप है जो स्थापित किया था। भारत मंडपम नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय भारत सरकार द्वारा स्थापित किया गया है और शिखर सम्मेलन के देश के सबसे बड़े मंडपों में से एक है। इसका उद्घाटन है जो 12 मई को साथियों किसने नवीन और नवीकरणीय ऊर्जा मंत्रालय के सचिव श्री भूपेंद्र एस भल्ला ने किया था। तो अपने लिए इंपॉर्टेंट ये रहेगा कि इसका आयोजन है जो कहां पर किया गया, नीदरलैंड के अंदर किया गया था 13 से 15 मई 2024 को। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि साहित्य अकादमी फेलोशिप से किसे सम्मानित किया गया। ये क्वेश्चन साथियों पूछे जाने वाला क्वेश्चन है। आपसे पूछा है कि साहित्य अकादमी फेलोशिप से किसे सम्मानित किया गया, रस्किन बॉन्ड को। साहित्य अकादमी फेलोशिप से किसे सम्मानित किया गया, तो आंसर हो जाएगा रस्किन बॉन्ड को। प्रख्यात अंग्रेजी लेखक रस्किन बॉन्ड को साहित्य अकादमी की फेलोशिप प्रदान की गई है। साहित्य अकादमी का सर्वोच्च सम्मान महत्तर सदस्य और अंग्रेजी के प्रख्यात लेखक और विद्वान रस्किन बॉन्ड को प्रदान की गई है। इनकी अस्वस्थता के कारण है जो साथियों इनको यह जो पुरस्कार है इनके निवास स्थान पर ही दिया गया था, तो अपने लिए इंपॉर्टेंट रहेगा रस्किन बॉन्ड को है जो साथियों ये पुरस्कार दिया गया है।
अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि हाल ही में सीनियर नेशनल सेलिंग चैंपियनशिप 2024 का आयोजन है जो कहां पर है किया जा रहा है। ये भी साथियों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है रहेगा। आपसे पूछा है कि हाल ही में सीनियर नेशनल सेलिंग चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहां पर किया जा रहा है, तो आंसर हो जाएगा मुंबई के अंदर। भारतीय नौसेना वाटरमैनशिप ट्रेनिंग सेंटर INWTC Mumbai के द्वारा 12 से 18 मई 2024 तक yachting association of India senior national 2024 प्रतिस्पर्धा का आयोजन किया जा रहा है। यह आयोजन भारतीय नौसेना सेलिंग एसोसिएशन और नौसेना मुख्यालय के सहयोग से है जो किया जा रहा है। तो ये इंपॉर्टेंट है कि हाल ही में सीनियर नेशनल सेलिंग चैंपियनशिप 2024 का आयोजन कहाँ किया जा रहा है, तो आपका आंसर हो जाएगा मुंबई के अंदर है जो इसका आयोजन किया जा रहा है। ये अपने को याद रखना है। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि छत्तीसगढ़ का प्रथम 15 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर प्लांट कहाँ स्थापित है जो किया जाएगा। आपसे पूछा गया है कि छत्तीसगढ़ का प्रथम 15 मेगावाट का फ्लोटिंग सोलर प्लांट है जो कहाँ स्थापित किया जाएगा, तो आंसर हो जाएगा दुर्ग के अंदर। छत्तीसगढ़ में स्थित steel authority of India limited की एक प्रमुख इकाई भिलाई स्टील प्लांट राज्य की प्रमुख फ्लोटिंग सोलर परियोजना का उद्घाटन करने के लिए तैयार है। महत्वाकांक्षी परियोजना में दुर्ग जिले में स्थित विशाल मरोदा फर्स्ट जलाशय के भीतर 15 मेगावाट क्षमता का फ्लोटिंग सेंटर है जो स्थापित किया जाएगा। तो इसे साथियों मोस्ट इंपोर्टेंट है, कर लीजिएगा। पूछा जा सकता है कि छत्तीसगढ़ का प्रथम 15 मेगावाट का जो फ्लोटिंग सोलर प्लांट है वो कहाँ स्थापित किया जाएगा, तो आंसर हो जाएगा दुर्ग के अंदर है जो स्थापित किया जाएगा। आगे बढ़े, अगले क्वेश्चन पर बात करें। अगला क्वेश्चन आपसे पूछा है कि भारत के पिचासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं, और आपसे पूछा भी जाएगा साथियों। आपसे पूछा है कि भारत के पिचासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं, तो पी श्यामा निखिल बने हैं। भारत के पिचासीवें ग्रैंड मास्टर कौन बने हैं, तो आंसर हो जाएगा पी श्यामा निखिल है जो बने हैं। इसके अंदर देखिए तमिलनाडु के पी श्यामा निखिल भारत के कहाँ के हैं, तमिलनाडु के शतरंज ग्रैंड मास्टर हैं जो बने हैं, इकतीस वर्षीय हैं और ये इनका फोटो है जो आप देख सकते हैं। आपको बताना है चौरासीवें कौन थे, प्रथम विश्वनाथ आनंद जी थे। और सबसे युवा अगर आपसे पूछे कौन थे, तो डी गुकेश हैं जो सबसे युवा भारत के ग्रैंड मास्टर के रूप में बने हैं। ये अपने को याद रखना है। चौरासीवां कौन था ये आपको कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है। तो साथियों ये था आपका India current affairs का सेशन। ये तो तारीख है साथियों, वो एक दो मिस्टेक हो गई, बाकी ये सेशन है जो आपका 16 मई का है। तो साथियों इस सेशन के अंदर जितने ही महत्वपूर्ण प्रश्न बन रहे थे India current affairs के, वो मैंने आपके साथ शेयर कर दिए। और आपकी सुविधा के लिए साथियों Infusion Notes के टेलीग्राम पर आपको ये पीडीएफ मिल जाएगी। यह सेशन आपको पसंद आ रहा है तो इसे लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। कम समय में क्वालिटी Current Affairs के लिए जुड़े रहिएगा Infusion Notes से। धन्यवाद।